नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं धर्मेंद्र महावर और स्वागत करता हूं आप सबका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल की लाइव क्लास में। और बात करने वाले हैं आज अपन mp CHO की। और mp CHO में जैसा कि आपको पता है, mp CHO का जो एग्ज़ाम हुआ था वो सिक्स दिसंबर को कंडक्ट हुआ था और उसके लिए हमें हमने आपको आंसर कीज़ हैं जो कि प्रोवाइड कर दी हैं। जिसने नहीं देखा वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, वो देख सकते हैं। आज अपन इसमें बात करेंगे एक्सपेक्टेड कट ऑफ की और इसका रिजल्ट की डेट की कि रिजल्ट कब तक आ सकता है, उसकी सटीक जानकारी देंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कर देना और नए विजिट कर रहे हो चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना ताकि आगे भी आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो सबसे फर्स्ट वन अपन बात करेंगे कि जो इस पेपर था उसका लेवल क्या था। तो जिसने एग्ज़ाम दिया था उसको पता है पेपर का लेवल क्या था। और जहाँ तक मुझे लगा है जो Rajasthan c h o का एग्ज़ाम हुआ था उससे थोड़ा सा लेवल ज़्यादा है। ज़्यादा ज़्यादा हार्ड भी नहीं कह सकते, ज़्यादा इजी भी नहीं कह सकते। Rajasthan c h o से थोड़ा सा लेवल ज़्यादा था, बट एक तरीके से पेपर लेवल का था और उसी की वजह से इसके जो कट ऑफ है वो ज़्यादा हाई भी नहीं जाएगी। जैसा कि आपको मैंने जो आंसर कीज़ है वो प्रोवाइड कर दी है, नहीं देखी तो ज़रूर देख ले जिसने भी एग्ज़ाम दिया है, और अपने स्कोर ज़रूर मुझे कमेंट करें ताकि मैं थोड़ा सा आपको और इवेलेट कर सकूं और एग्जैक्ट कट ऑफ आपको बता सकूं। वैसे तो ये एग्जैक्ट कट ऑफ है और इससे ज़्यादा डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा। चलिए पहले कट ऑफ की बात कर लेते हैं, उसके बाद अपन कुछ इंपॉर्टेंट बातें बातें और डिस्कस करेंगे result डेट्स के रिगार्डिंग और कुछ सिलेक्शन क्राइटेरियाज में आपको बताऊंगा, तो लास्ट तक बने रहना है, स्किप नहीं करना है, पूरी जानकारी आपको लेना है। चलिए सबसे फर्स्ट वन अपन बात करते हैं यू आर कैटेगरी की, यानी अनरिजर्व कैटेगरी की या जनरल की अपन बात कर लेते हैं। तो उसकी जो कट ऑफ रहने वाली है वो 63 से लेकर 65 प्लस तक बनने वाली है। 63 से लेकर 65 प्लस तक बनने वाली हैं और इसमें एक नंबर या दो नंबर ऊपर नीचे, एक परसेंट परसेंट है या नंबर है, ठीक है, परसेंट है जो कि ऊपर नीचे हो सकता है, एक नंबर या दो नंबर, इससे ज़्यादा डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि काफ़ी सटीक है। हालांकि हम थोड़ा लेट आपको वीडियो प्रोवाइड कर रहे हैं, वो इसीलिए है लेट हो गई वीडियो आपको मिलने से, क्योंकि इसके लिए क्या है कुछ इवोल्यूशन किया जा रहा था फेसबुक के थ्रू, व्हाट्सएप के थ्रू, जो टेलीग्राम पर जुड़े हुए हैं उनके थ्रू सब पे पूरा एनालिसिस करके आपको सामने ये कट ऑफ आपके सामने रखी है और बिल्कुल सटीक आंसर की है, बिल्कुल सटीक आपको कट ऑफ प्रोवाइड की जा रही है। तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना जब दोस्तों, वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल्कुल bell icon को जरूर प्रेस कर देना ताकि आगे भी आपको लेटेस्ट जानकारी मिलती रहे। और एनएचएम की और एम्स से रिगार्डिंग और सभी अपडेट्स पाने के लिए जरूर वीडियो को लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो बात की अपन ने यूआर कैटेगरी की, अनरिजर्व या जनरल कैटेगरी की, तो 63 प्लस मान लेते हैं, 65 प्लस मैंने अप्रोक्स रखा है, इससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाएगा, ठीक है, क्योंकि पेपर के लेवल को देखते हुए और थोड़ा सा रीजन ये भी रहा है कि इस वैकेंसी के अंदर, इस वैकेंसी के अंदर जो एमपी के अलावा जो अदर स्टेट थे उनको वो इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर पाए, क्योंकि इसके अंदर उन्होंने मांगा था सीसीएस कोर्स वाला, और CCS course I hope mostly ज़्यादातर स्टूडेंट्स के पास नहीं है और जिसने अप्लाई किया था उनके फॉर्म भी रिजेक्ट कर दिए गए हैं, ठीक है ना। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का कमेंट्स भी आया था कि सर हमारे एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहे, तो उनका रिजेक्ट इसीलिए रिजेक्ट हो चुका था फॉर्म, इसीलिए उनका डाउनलोड नहीं हुआ है एडमिट कार्ड और वो पेपर नहीं दे पाए, इसलिए इसकी कट ऑफ ज़्यादा हाई नहीं जाने वाली है। 65 तक इसकी कट ऑफ जाने वाली है यूआर या जनरल कैटेगरी के अंदर, ठीक है। बात करते हैं अपन ओबीसी कैटेगरी के अंदर, तो ओबीसी कैटेगरी की इसकी जो कट ऑफ रहने वाली है वो रहेगी 62 प्लस, है ना। 62 प्लस में 1 प्लस ऊपर कर लो, 1 माइनस नीचे कर लो, ठीक है, 1 प्लस ऊपर कर लो, 1 माइनस नीचे कर लो। और आपका मुझे पता है आप सब वापस से कमेंट करेंगे कि सर फीमेल का क्या रहने वाला है, तो फीमेल का भी मैं बता दूं, जो मैं कट ऑफ बता रहा हूं उससे कम ही जाएगा, ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला, कम ही जाएगा, 1% या 2% का आप अंतर समझ सकते हो, इतना वो आप समझ लेना, ठीक है। तो सारी कैटेगरीज वाइज मैं आपको बता रहा हूँ, बाकी फिर भी आपका कोई डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें, आपके डाउट्स को बिल्कुल मैं क्लियर करूँगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं अपन नेक्स्ट कैटेगरी की, ईडब्ल्यूएस की। और ईडब्ल्यूएस के अंदर जो कट ऑफ जाने वाली वो 60 प्लस के अंदर जा रही हैं, ठीक है, 60 प्लस के अंदर जा रही हैं, ठीक है। बात करते हैं अपन नेक्स्ट एमबीसी की, तो एमबीसी की कट ऑफ भी यही 60 प्लस जाने वाली है, एमबीसी की कट ऑफ भी 60 प्लस जाने वाली है। ऊपर नीचे 1-2 नंबर हो सकते हैं, मैं आपको हर बार बोल रहा हूँ, 1-2 नंबर ऊपर नीचे हो सकता है, ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। और जो इस कट ऑफ के अंदर आ रहा है ना, वो अपने डॉक्यूमेंट की तैयारी करने लग जाए, क्योंकि कोई भी एग्जाम होता है ना, उसका एक मंथ मान लो, 1 मंथ आप मान लो, एक महीने के बाद कभी भी उसका रिजल्ट जारी हो सकता है। तो दिसंबर के अंदर 6 दिसंबर को इसका एग्जाम हुआ था, जनवरी के फर्स्ट वीक से सेकंड वीक या थर्ड वीक के अंदर, मतलब जनवरी के अंदर इसका रिजल्ट कंफर्म है दोस्तों, ठीक है, जनवरी के अंदर इसका रिजल्ट कंफर्म है।
चलिए बात करते हैं अपन आगे नेक्स्ट कैटेगरी की, तो एससी कैटेगरी की। और एससी कैटेगरी में कट ऑफ रहने वाली है 57 समथिंग, 57 प्लस इसकी कट ऑफ रहने वाली है, ठीक है। 57 प्लस ऊपर नीचे आप कर ही सकते हैं, एक दो नंबर ऊपर नीचे हो जाता है, और फीमेल की इससे एक दो नंबर कम ज़्यादा रहेगी, ठीक है। तो एक नंबर है वो दो नंबर या कम ज़्यादा रह सकती है, कोई फर्क नहीं पड़ता। जो इस कैटेगरी में है वो अपनी तैयारी में लग ही जाए, जिसके डॉक्यूमेंट वगैरह की। बाकी जैसे ही मुझे कोई अपडेट मिलता है आपको सबसे पहले अपडेट करूंगा। तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना दोस्तों, सब्सक्राइब नहीं किया हो तो वो भी कर देना, ठीक है। और आपने कटो आंसर कीज नहीं देखी हो तो वो देख लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका लिंक मिल जाएगा। दो पार्ट में अपन ने आंसर की बनाई है, पार्ट वन और पार्ट सेकंड। तो आप वहां से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर या ऊपर आई बटन है आपके सामने, वहां पर आपको लिंक आएगा, वहां से आप उसको देख सकते हैं। चलिए बात करते हैं अपन एसटी कैटेगरी की। और एसटी कैटेगरी की जो कट ऑफ रहने वाली है वो 55 प्लस, ठीक है, 55 प्लस उसकी कट ऑफ रहने वाली है, ठीक है। तो ये कट ऑफ की बात की अपन ने सभी कैटेगरीज की। अब कुछ लोग फिर से कमेंट करेंगे सर विडो की क्या होगी, ठीक है, डाइवोर्स वाले की क्या होगी। तो आप अंदाजा लगा लीजिए जो कैटेगरीज मैंने बताई है उस कैटेगरीज के समथिंग आपकी कट ऑफ रहने वाली है, ज़्यादा डिफरेंस आपको नहीं मिलेगा। और जिनके लिए स्पेशली अलग से कोटा मिला है, स्पेशली अलग से उनको रिजर्वेशन मिला है, तो उनकी कट ऑफ में थोड़ा सा फर्क पड़ेगा, थोड़ी सी कम हो जाएगी दोस्तों, ठीक है। 50 तक मान लीजिए आप, 50 तक मान लीजिए, 50% में सिलेक्शन श्योर है, क्योंकि इसमें कैंडिडेट है जो कि कम है, कॉम्पिटिटर आपके सामने कम हो चुके हैं, क्योंकि एमपीज के अलावा mp CHO की वैकेंसी थी, एमपी की वैकेंसी थी, तो एमपी के अलावा बाकी स्टेट के लिए उन्होंने सीसीएस कोर्स मांगा था, और वो बहुत बहुत क्या बहुत कम स्टूडेंट्स को कर रखा है और वही अप्लाई कर पाए, और जिन्होंने अप्लाई किया उनका भी फॉर्म रिजेक्ट हो गया है। तो कॉम्पिटिटर इसमें कम थे, इसीलिए इसकी परसेंटेज कट ऑफ भी कम जाने वाली है, पेपर का लेवल देखते हुए भी कम जाने वाली है। बात करते हैं अपन ऑल ओवर कट ऑफ की, तो इसकी ऑल ओवर कट ऑफ है वो 50 से 65, ठीक है। तो इसकी ऑल ओवर कट ऑफ है वो 50 से 65 कट ऑफ रहने वाली है। अब वो एससी कैटेगरी हो, एसटी कैटेगरी हो, जनरल हो, ओबीसी हो, एमबीसी हो, ईडब्ल्यूएस हो, कोई भी कैटेगरी हो, यदि जो कट ऑफ अपन ने बताई है, जो कट ऑफ आपके सामने है ऑल ओवर 50 टू 65, इस कैटेगरी के अंदर आप आ रहे हैं, कैटेगरी वाइज भी बताया मैंने, और इस परसेंटेज के अंदर आप आ रहे हैं तो बिल्कुल आपका सिलेक्शन श्योर है। फिर भी आपको डाउट लगता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करें, आपके कमेंट्स का भी बिल्कुल पॉजिटिवली रिप्लाई जरूर मिलेगा, ठीक है। और वीडियो को अपन यहाँ तक अपन ने इसको लिया, लास्ट बात करते हैं अपन इसके रिजल्ट के रिगार्डिंग।
तो इसका रिजल्ट जैसा कि मैंने बताया कि 6 दिसंबर को इसका एग्जाम था, तो एग्जाम्स कोई भी एग्जाम होता है उससे वन मंथ आप ऐड कर लीजिए, एक महीने बाद उसका रिजल्ट कभी भी आ सकता है। और आई होप इसका रिजल्ट है वो जनवरी मंथ में बिल्कुल आ जाएगा। जनवरी मंथ में इसका हंड्रेड परसेंट श्योर है रिजल्ट आ जाएगा, कोई डिले नहीं होगा, ठीक है। और आई होप आप समझ गए होंगे, कट ऑफ मैंने बताई है, आंसर कीज है, आपने नहीं देखो तो आप आंसर कीज ज़रूर देख लीजिएगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें आपको वीडियो कैसी लगी, और अभी भी आपने इवेल्युएट नहीं की आंसर कीज है तो आप आंसर कीज इवेल्युएट ज़रूर करें और अपने स्कोर ज़रूर बताएं ताकि मैं और ज़्यादा एनालाइज कर सकूं स्कोरिंग को और थोड़ा सा मॉडिफाई कर सकूं इस कट ऑफ को। वैसे तो ये कंफर्म सटीक कट ऑफ है, ठीक है। तो इतनी जानकारी मैंने आपको दी, आज के लिए इतना ही डिस्कस कर रहा था मैं, बाकी जानकारी अपन नेक्स्ट वीडियो में लेंगे। आज के लिए मैं आप सबसे अलविदा मांगता हूँ, मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ। जैसे ही कोई अपडेट इसके रिगार्डिंग मुझे मिलती है आप तक बिल्कुल ज़रूर शेयर करूँगा, सबसे पहले आपको ज़रूर अपडेट करूँगा। Thank you very much for joining this video. I hope आप सब समझ पाए होंगे मेरी जानकारी के, और एक बार फिर से आप सबका धन्यवाद। Thank you very much.